नमस्ते, मैं हूं अविनाश और आप देख रहे हैं ABP Uncut. CAA और NRC पर फैला रायता अभी सिमटा भी नहीं था कि एक और रायता फैल गया और इसका नाम है NPR. पहले पश्चिम बंगाल ने इसे इनकार कर दिया और Kerala सरकार ने भी इसका काम अब रोक दिया है। वजह बताई कि ये NPR NRC के लिए लाया जा रहा है और इसकी वजह से और ज़्यादा भ्रम फैल गया है। एबीपी का सर्वे कहता है कि 29 फीसदी लोग मानते हैं कि भ्रम फैलाया है विपक्ष ने। 37 फीसदी लोगों का मानना है कि इस भ्रम के लिए सरकार जिम्मेदार है। 20 फीसदी लोग मीडिया को भी दोष दे रहे हैं, लेकिन इन सबके बीच NPR ने टेंशन और बढ़ा दी है। आखिर क्या है ये NPR, इसका काम क्या है और क्यों इतने बवाल के बाद भी सरकार इसे लाने जा रही है जिस पर नया बखेड़ा शुरू होने वाला है। इसी पर मिलेगा आपको आज का बिन मांगा ज्ञान। NPR यानी कि national population register सरकार का एक दस्तावेज है जिसमें देश के सभी लोगों का नाम शामिल होता है। यह बताता है कि किस गांव में, किस जिले में, किस राज्य में और इस पूरे देश में कितने लोग हैं। national population register में उन लोगों का नाम शामिल किया जाता है जो किसी जगह पर पिछले छह महीने या उससे ज़्यादा वक्त से रह रहे हैं। इसके अलावा उन लोगों का भी नाम शामिल किया जाता है जो उस क्षेत्र में अगले छह महीने तक या उससे ज़्यादा वक्त तक रहने वाले हैं। इसमें अपने देश के नागरिकों के साथ ही उन विदेशी लोगों का भी नाम शामिल किया जाता है जो किसी गांव, कस्बे या शहर में पिछले छः महीने से रह रहे हैं या फिर अगले छः महीने तक वहां रहने वाले हैं। इसकी शुरुआत हुई थी 2010 में। 2011 की होने वाली जनगणना के साथ साथ इस रजिस्टर को भी बनाया गया था। इसके लिए अप्रैल 2010 से सितंबर 2010 के बीच सरकारी कर्मचारी लोगों के घर घर गए और सूची तैयारी करके एक डाटाबेस बनाया। अपने देश में हर 10 साल में जनगणना होती है। आखिरी जनगणना 2011 में हुई थी और अब अगली जनगणना 2021 में होने वाली है। और इसी होने वाली जनगणना को ध्यान में रखकर national population register को अपडेट किया जा रहा है। मकसद है देश के लोगों का नया डाटाबेस बनाना जिसमें लोगों की गिनती के साथ ही बायोमेट्रिक जानकारी भी होगी। इसे स्थानीय स्तर जैसे कि गांव, ब्लॉक, तहसील, जिला, राज्य और नेशनल लेवल पर अपडेट किया जाएगा। सरकार ऐसा कर सकती है क्योंकि सिटीजनशिप एक्ट 1955 और citizenship registration of citizens and issue of national identity card rules 2003 के तहत सरकार को ये अधिकार मिला हुआ है। सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील सुशील वर्मा बताते हैं कि national population register को मनमोहन सिंह की सरकार ही लेकर आई थी।
ये जो पॉपुलेशन रजिस्टर है उसमें ये देखेंगे कि उस समय जिस वक्त किया जा रहा है हर क्षेत्र में, और ये करते कौन-कौन है, जैसे ग्राम पंचायत से शुरू हुआ, ग्राम पंचायत करेगी, फिर वो उसके बाद डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जाएगा, फिर राज्य स्तर पर जाएगा और उसके बाद फिर वो सेंटर में आता है। तो इससे होता क्या है, मैं पहले बता दूं कि कैसे क्या होता है। ये ये आप छः महीना पहले से किस जगह पे रह रहे हैं उस प्रक्रिया आरंभ होने से, तो वो समाज को जानने के लिए और कौन हमारा नागरिक है कौन नहीं है ये भी उसमें आ जाता है। तो सरकार को अपने आप को नियंत्रित करने में या कोई भी स्कीम बनाने में, कोई भी उनके लिए सुविधाजनक कार्य करने के लिए सरकार को सहूलियत होती है।
2010 में बने इस रजिस्टर को अपडेट करने का काम शुरू हुआ था 2015 में। तब उस वक्त घर घर जाकर आंकड़े इकट्ठा कर लिए गए थे और उन्हें अपडेट कर लिया गया था। अब सरकार ने यह तय किया है कि 2021 की जनगणना के लिए जुटाए जा रहे आंकड़ों के साथ ही इसे भी अपडेट किया जाए। 3 अगस्त 2019 को रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया की ओर से इसका नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। इसका पायलट प्रोजेक्ट शुरू भी हो चुका है। इसके लिए सरकार की ओर से देश भर के 12,000 गांव और 40 शहरों में पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। अप्रैल से सितंबर 2020 के बीच असम को छोड़कर पूरे देश के लोगों का आंकड़ा जुटाया जाएगा। फरवरी 2021 में छूटे हुए घरों की गिनती की जाएगी और उनका आंकड़ा जुटाया जाएगा। मार्च के शुरुआती हफ्ते में संशोधन का काम होगा। इस पूरे प्रोसेस पर करीब 4000 करोड़ रुपए खर्च का अनुमान है। नाम, घर के मालिक से संबंध, पिता का नाम, माता का नाम, शादीशुदा हो तो पति या पत्नी का नाम, लिंग, जन्मदिन, वैवाहिक स्थिति, जन्मस्थान, राष्ट्रीयता, पता जहां आप आमतौर पर रहते हो, अपने प्रेजेंट एड्रेस पर कितने दिन से रह रहे हैं, स्थायी पता, क्या काम करते हैं और आपकी शिक्षा क्या है, ये वो सवाल हैं जो NPR को अपडेट करने के लिए आए सरकारी कर्मचारी आपसे पूछेंगे। और आपसे का मतलब है इस देश में रहने वाले हर एक से। इन सवालों में किसी भी सवाल का जवाब देना मुश्किल नहीं है। जो भी इस देश में रह रहा है वो इन सवालों के जवाब आसानी से दे सकता है। लेकिन अब इस पर भी बवाल हो गया है। जितने भी गैर बीजेपी शासित राज्य हैं उन्होंने इसका विरोध कर दिया है और इस विरोध की भी अगवानी की है mamata banerjee ने। उन्होंने बंगाल में होने वाले NPR के काम पर रोक लगा दी है। Kerala के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन भी mamata banerjee के साथ आ गए हैं। Kerala के मुख्यमंत्री ऑफिस की ओर से एक आदेश जारी किया गया है जिसमें NPR को रोकने का फैसला हुआ है। इसमें आशंका जताई गई है कि केंद्र सरकार NPR के जरिए NRC लागू कर सकती है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील सुशील वर्मा कुछ और ही कहते हैं। सुनिए।
ये तो अगर मैं, अ, शुद्ध शब्दों में कहूँ तो ये जो है राज्य की दादागिरी है। ये वो नहीं कह सकते हैं। अगर आप संविधान का अनुच्छेद 11 पढ़ लें तो जितनी भी, अ, बातें हैं इससे संबंधित, नागरिकता से संबंधित, रजिस्टर संबंधित, किसी वो सब उसमें जो क्षेत्राधिकार है वो केवल पार्लियामेंट का और सेंट्रल गवर्नमेंट का है। राज्य इसमें कोई हस्तक्षेप नहीं कर सकते हैं। ये उनका कथन जो है वो पूर्णतः असंवैधानिक है।
साफ है कि बने हुए कानून CAA और भविष्य में लागू हो सकने वाले NRC को लेकर गैर बीजेपी सरकारें भड़की हुई हैं। अब इसमें NPR भी आने जा रहा है जिसका विरोध शुरू हो गया है। सीपीएम नेता सीताराम येचुरी ने विरोध की वजह बताई है।
सब जुड़े हुए हैं।
अब NPR है, अलग चीज़ है, national population register, उसको कह रहे हैं कि ये सेंसस की साथ जुड़ी हुई है। अब NPR से आप आइडेंटिफाई करोगे कौन है डाउटफुल, जैसे असम में हुआ डाउटफुल सिटीजन। असम के अंदर एक कैटेगरी है डी वोटर, डाउटफुल वोटर। अब वो वो सभी लोग जो डाउटफुल है उन सबको असम के NRC से बाहर है, तकरीबन 20 लाख लोग। अब उनके अंदर कई सारे हिंदू हैं, तो उनको ये अपीज करने के लिए वह ये पॉइंट है कि ये कानून ले आ रहे हैं, आप सबको नागरिकता मिल जाएगी।
लेकिन फिलहाल मुद्दा मोदी कैबिनेट में है। जनगणना होनी है तो उसके लिए पैसे चाहिए, एनपीआर को अपडेट करना है तो उसके लिए भी पैसे चाहिए, और सरकार पैसे जारी कर भी देगी तो इस काम में पूरी मशीनरी लगेगी राज्य सरकार की, और गैर बीजेपी राज्य सरकारें एनपीआर के लिए तैयार नहीं हैं। भविष्य में क्या इस मुद्दे पर बीजेपी और गैर बीजेपी राज्यों के बीच टकराव खत्म होगा? जानने के लिए देखते रहिए ABP Uncut. शुक्रिया।
ये है ABP news, आपको रखे आगे।